इस वीडियो में हम बात करेंगे कि नशे की हालत में किया गया कोई भी अपराध कब माफ नहीं किया जाएगा। बात करेंगे Bhartiya Nyaya Sanhita के Section 24 की, जिसे पहले IPC के सेक्शन 86 में डिफाइन किया जाता था। पिछले वीडियो में हमने Bhartiya Nyaya Sanhita के Section 23 में जाना था कि जब जबरदस्ती या अनजाने में किया गया नशा होता है और कोई व्यक्ति अपराध कर देता है तो माफी योग्य होता है, उसे कानून के द्वारा माफ कर दिया जाता है और उस व्यक्ति को Section 23 BNS के तहत अपना बचाव करने का मौका मिल जाता है। मगर Bhartiya Nyaya Sanhita का 24 ये कहता है कि कोई ऐसा व्यक्ति जो कि हैबिचुअली नशा करता रहता है, उसे पीने की आदत है या फिर नशा करने की आदत है, वो अपनी मर्जी से शराब पीकर या कोई भी नशा करके कोई अपराध कर देता है तो उसे माफ नहीं किया जाएगा। और ये इंटरप्रिटेशन की जाएगी कि उस व्यक्ति ने बिना नशे की हालत में वो क्राइम किया है और उस व्यक्ति को सजा दी जाएगी। सजा कितनी होगी ये यहाँ पे जानने वाली बात है कि उस व्यक्ति ने कौन सा क्राइम किया है, क्राइम का नेचर क्या है, ये उस बात पर डिपेंड करेगा कि उस क्राइम के लिए कितनी सजा दी जा सकती है। तो ये थी इन्फॉर्मेशन Bhartiya Nyaya Sanhita के Section 24 की। होप कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो को लाइक और channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।